नमस्कार, मैं नाजमिन खान, आप देख रहे हैं S P N nine news, जहां पूरे देश में अभी भी लगातार नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जनता विरोध करती हुई नजर आ रही है। ये विरोध अभी थमा नहीं है और जनता लगातार इसका विरोध करती हुई नजर आ रही है और वो जब तक शांत नहीं बैठने वाली, जब तक उनके इस मुद्दे को लेकर बात ना सुनी जाए। वहीं अब आपको बता दें कि बॉलीवुड के कई सितारे, कई कलाकार सामने आ चुके हैं, वो भी जनता का भरपूर समर्थन करते हुए देखे जा रहे हैं। सबसे ज्यादा हिंसा जामिया मिलिया इस्लामिया, शाहीन बाग के इलाकों की तरफ देखने को मिली और अभी भी ये विरोध चल रहा है और लगातार जब तक चलता जाएगा, जब तक इस पर सरकार कुछ बड़े कदम ना उठा ले। अब ऐसे में आपको बता दें कि बॉलीवुड के डायरेक्टर अनुभव सिन्हा ने ट्वीट किया है। इस ट्वीट के जरिए उन्होंने कहा है कि ये सिर्फ मुद्दा मुसलमानों का नहीं है, ये सिर्फ मुद्दा मुसलमानों के लाइन में खड़े होने का नहीं है। उन्होंने ट्वीट में कहा कि मुसलमान जहां खड़े हैं उसके आगे आप भी खड़े हैं, उसके पीछे तुम भी खड़े हो और लगातार ये मुद्दा हिंदू और मुस्लिम का नहीं है, ये मुद्दा है कि आप इतनी परेशानियों को महसूस कर रहे हैं और लगातार आने वाले वक्त तक भी आप इन परेशानियों से जूझते रहेंगे जब तक इसका हल ना मिल जाए। आपको बता दें कि अनुभव सिन्हा लगातार अपने विचार ट्वीट के जरिए देते रहते हैं और अब हाल ही में नागरिकता संशोधन कानून का विरोध करते हुए ट्वीट के जरिए वो एक किस्सा कह रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ मुद्दा मुसलमान और हिंदुओं का नहीं है, ये मुद्दा ये नहीं है कि आप नोटबंदी में सिर्फ मुसलमान ही खड़ा था, नोटबंदी में उसके आगे आप भी खड़े थे और पीछे भी खड़े थे, तो सिर्फ आप सिर्फ आंखें बंद करके मत चलिए। ये सिर्फ सरकार की राजनीति है। सरकार को महसूस करना चाहिए कि जनता की परेशानियां क्या हैं, किस चीज से वो जूझ रहे हैं और कब तक जूझते रहेंगे वो इन सभी परेशानियों का, कब उन्हें हल मिलेगा और कब जनता कहेगी कि भारत में सही सरकार चल रही है जो उनके हित के बारे में सोच रही है। भाजपा सरकार अभी जनता के बारे में नहीं सोच रही, उस एक्ट पर लेकर वो अड़ी हुई है, लगातार कह रही है कि कुछ भी हो जाए हम इस एक्ट में कोई बदलाव नहीं करेंगे, नागरिकता संशोधन कानून को भारत में लागू करके रहेंगे, क्योंकि ये सिर्फ भारत की समस्या नहीं है, ये विदेश की भी समस्या है, ये उन पड़ोसी राज्यों की समस्या है जो बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, कि हिंदू, पारसी, सिख, ईसाइयों की समस्या है, जो भारत में आना चाहते हैं, भारत की नागरिकता पाना चाहते हैं, हम सिर्फ उनकी मदद कर रहे हैं। लेकिन यहाँ भाजपा सरकार ये नहीं सोच रही कि आप दूसरे राज्यों में झांक रहे हैं, पड़ोसी देशों में झांक रहे हैं, लेकिन आपके देश में क्या चल रहा है आपको उससे कोई मतलब नहीं है। कब आपकी आंखें खुलेंगी, कब आप जनता की तरफ ध्यान देंगे और कब इन मुद्दों पर लेकर जनता के हित के लिए कार्य करेंगे? सबसे बड़ा सवाल जनता की तरफ से भी, हमारी तरफ से भी कि कब भाजपा सरकार की आंखें खुलेंगी, कब होश में आएंगी और कब जनता के हित के लिए कार्य करेंगी। कैसा लगा आपको ये कार्यक्रम कमेंट करके ज़रूर बताएं। अभी मुझे दीजिए इजाज़त। ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9 news.